कोश्च नमबर 23 में में फंक्शन गिवन है fx equal to sin x upon x if x is less than 0 and x plus 1 होगा जब x की value greater than होगी और equal to होगी 0 के और हम से कहा गया है find all points of discontinuity तो देखिए equal to sign हमारे यहां पर है 0 पर x is greater than equal to 0 तो जहां पर हमारे equal to sign होता हमें उस point पर function की continuity को check करना होता तो हम कहां check करेंगे at x equal to 0 पर तो 0 पर हम left hand limit right hand limit और function की 0 पर value को check करेंगे कि हमारा function continuous है 0 पर या नहीं है तो सबसे पहले left hand limit find कर रहे हैं left hand limit के लिए लिखेंगे है limit x tends to 0 minus f x limit h tends to 0 और यहां पर x क्या put हो जाएगा 0 minus h put हो जाएगा देखें 0 के left में हमें देखना है जीरो से छोटी value के लिए चैक करना तो जीरो से एक्स जीरो से चोटा कहां पर है यहां पर है तो हमारा function कितना हो जाएगा sin x upon x हो जाएगा तो जहां पर भी x है वह हम में क्या put कर दूँगा 0 minus h तो यहां लिखेंगे हैं साइन 0 minus h upon में यह हो जाएगा 0 minus h देखें साइन माईनस ठीटा बचए गए साइन एस टेंस तो जीरो यह में बचा साइन माईनस h sin minus h så यह हमारा हो जाएगा minus ka sin h कभी भी sin minus ka theta होता है तो वो minus ka sin theta हो जाता है तो means sin minus h तो कितना हो जाएगा minus ka sin h और यह हमारा minus ka h minus से minus cancel out हो जाएगे हमार पर एक formula होता है देखिए अगर limit h tends to 0 होती है और sin h upon h होता है मिन्स यहाँ पर भी h है यहाँ पर भी h है और h tends to 0 होता तो इसकी value हमारी 1 हो जाती है आप देखे h tends to 0 है sin h upon h है कितनी value हो जाएगी इसकी 1 तो यह हमारा क्या हो जाएगी left hand limit होगी अब हम right hand limit find करेंगे लेकेंगे r h l limit x tends to 0 0 plus f x equals to limit h tends to 0 f 0 plus h देखे x की जो value हो 0 से greater है मिन्स हम देखेंगे x की value यहाँ पर है 0 से बढ़ी देखे x is greater than 0 से बढ़ी है function हमारा क्या जाएगा x plus 1 हो जाएगा तो जहाँ पर भी हमारा x है वहाँ पर हम क्या put कर दिंगे 0 plus h put कर देंगे तो हमारा function था x plus 1 तो जगा 0 plus h plus 1 देखेंगे अब हमारे जहाँ पर भी h है यहाँ पर वहाँ बढ़ी हम क्या put कर देंगे 0 तो जगा 0 plus 0 plus 1 क्या हो जाएगा इस का अंसा 1 तो यह हमारी right hand limit आगे देखें लेट hand limit भी हमारी 1 है और अब मैं function की 0 पर value और चेक कर रहाँ तो f 0 देखें equal to assign कहाँ पर है equal to assign ही यहाँ पर means function हमारा कुन से रहेगा x plus 1 रहेगा तो जहाँ पर भी x है वहाँ हमारे 0 put कर दिया plus 1 value कितनी आ जाएगी 1 आप देखें left hand limit right hand limit और function की 0 पर value तीन नो इक्वल है तेकिन कहा LHL equal to RHL equal to function की 0 पर value so function fx is continuous function